Google ने अपना Pixel 7a India में अनाउंस कर दिया, 43,999 का है, लेकिन इसके साथ गूगल का pixel fold है, pixel tablet है। गूगल काफी ज्यादा एआई वाली चीजों पे बात कर रही है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं 7a के बारे में। देखो 7a वो सारी चीजों को फिक्स कर रहा है जो 6a के अंदर कुछ कमियां थी, जैसे कि 6a के अंदर को 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलना चाहिए या फिर कम से कम हाई रिफ्रेश रेट डिस्प्ले मिलना चाहिए, क्योंकि वो 60 हर्ट्ज पे आता था। प्राइमरी कैमरा 12 मेगापिक्सल का हुआ करता था, उसे 64 कर दिया, जो कि पिक्सल बिनिंग का यूज करके 16 मेगापिक्सल की इमेजेस ही लेगा। अल्ट्रा वाइड के अंदर 13 MP डाला, सेल्फी में भी 13 MP है, और यहां तक कि पता चला कि 4K video recording selfie में भी सपोर्ट करता है। और डेफिनेटली गूगल ने अपनी जो टेंसर की जनरेशन 2 चिप होती है वो भी इसके अंदर डाली है, वायरलेस चार्जिंग को इंट्रोड्यूस किया है, प्लस डिजाइन में कुछ यहाँ पे चेंजेस करे और तैयार हो गया आपका पिक्सल का 7a। 44,000 rupees के प्राइस को जस्टिफाई करता है। वेल गूगल जैसे ब्रांड के लिए देखा जाए तो शायद 44,000 लोग यहाँ पे पे भी कर सकते हैं। लेकिन एक बात ये, काफी सारे लोग इंतजार कर रहे हैं इस साल इसके BBD cell का, यानी कि बिग बिलियन डे के अंदर तो ये फोन सस्ता ही होगा ही होगा, और काफी लोग सोच के बैठे कि 30,000 रुपीज के अंदर आएगा। वेल BBD के अंदर तो ये फोन डेफिनेटली सस्ता होगा और 40 के नीचे तो आएगा, लेकिन कितना सस्ता होगा इसके बारे में अभी कह पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि पिछले साल से इस साल जो कंपोनेंट प्राइसेस होते हैं काफी इंक्रीज हो गए हैं। और मैं अगर यहाँ पे गूगल की बात करूँ तो गूगल अपने फोन को बाहर से बनाता है और इंडिया में लाके बेचता है। और इंडिया के बारे में बात यह कि इंडिया में गूगल का सिर्फ मार्केटिंग होती है पिक्सल की, इसके अलावा पिक्सल का कोई भी रोल यहाँ पर नहीं है, बाहर से लाके बस इन्हें यहाँ पे बेचना रहता है। लेकिन वहीं पिक्सल 6a के साथ भी सेम केस था और पिक्सल 6a को काफी सही प्राइस पे लोग ले आए थे कि वैसा प्राइस ये लोग मेंटेन कर पाते कि नहीं कर पाते, ये एक चीज होगी। लेकिन एक बात बता सकता हूँ, Pixel 6a को उन्होंने डिसकंटिन्यू नहीं किया, वो उसे अंडर 30,000 रुपीज में बेचते रहेंगे, क्योंकि वो वहां वो फोन अभी भी बिकता रहेगा। लेकिन वहीं Pixel 7a की बात देखनी है, क्या 44,000 जिस प्राइस पर आया है, देखना हो कि जो Pixel 6a में जो प्राइस ड्रॉप आया था क्या वो प्राइस ड्रॉप बढ़ाएगा, ये एक देखने वाली बात होगी। और वही बात करें टेंसर के G2 की, तो डेफिनेटली ये एक्सिनोस ही है, क्योंकि टेंसर अभी तक जो हमें देखने को मिली है ना, ये एक्सिनोस चिप ही देखने को मिली है, जो एक तरह से रीब्रांड हो रही थी टेंसर के नाम से। हालांकि इस प्रोसेसर के अंदर भी हीटिंग ऑब्जर्व करी थी लोगों ने, तो देखना हो कि इस फोन में कितनी हीटिंग होती है उसका आप इंतजार कर सकते हैं। और ये भी देखने वाली बात होगी कि यहाँ पे बैटरी ड्रेन की जो प्रॉब्लम है क्या उस फोन में रहती है कि नहीं रहती। हालांकि बात की जाए तो अगर आप Pixel 7a लेने का सोच रहे हो तो पिक्सल 7 के अंदर भी प्राइस ड्रॉप आके लगभग 50,000 का हो गया, वो फोन भी यहाँ पे काफी अच्छी चॉइस बना सकता है। तो लग रहा है कि इस फोन के अंदर भी प्राइस ड्रॉप देके शायद 40 तक या 35 to 40 तक इस फोन को यहाँ पर बेचने की कोशिश की जाए, उससे नीचे का ड्रॉप देख पाना थोड़ा सा मुश्किल लगता है। खैर गूगल का Pixel 7a तो काफी अच्छा है, बहुत ही जल्दी इसका फुल रिव्यू आने वाला है, तो आप इसका इंतजार कर सकते हैं। लेकिन इस बार एक काफी इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट निकाला और वो था गूगल का pixel fold. लगता है कि pixel fold उन्हें शायद पिछले साल अनाउंस करना था, लेकिन शायद वो डिले होगा और इस साल अनाउंस हुआ, क्योंकि देखा तो उस फोन के अंदर भी एक साल पुराना यानी कि टेंसर G2 जो चिप रहती है वो आपको देखने को मिल रही है। हालांकि pixel fold के साथ यहाँ पे खास बात क्या है, देखो सबसे बड़ी बात तो ये बोला कि ये काफी ज्यादा थिन है, काफी ज्यादा पतला, और इसके हिंज पे इन्होंने यहाँ पर काम किया है ताकि फोल्ड हो जाए तब भी इस थिनेस्ट फोल्डेबल रहे और अनफोल्ड हो जाए तो इसे थिनेस्ट फोल्डेबल फोन बोला जा सके। और इस तरीके से काम किया कि जब आप इसे बंद करें तो अंदर कोई भी डस्ट या कोई पार्टिकल यहाँ पे ना जा पाए। लेकिन बात यह कि pixel fold इतना इंपॉर्टेंट डिवाइस क्यों है? देखो फोल्डेबल की स्टेट यहाँ समझनी पड़ेगी। देखो इंडिया में बात करें तो आपको सैमसंग का फोल्ड मिलता है, इसके अलावा ओप्पो लेके आई है, टेक्नो लेके आई है, वन प्लस आने वाली है। देखो फोल्डेबल का मार्केट इंडिया में बहुत छोटा है। सैमसंग सालों से फोल्डेबल को क्रैक करने की कोशिश कर रहा है। ग्लोबल लेवल पर भी 1 से 2% का मार्केट शेयर ही है फोल्डेबल के पास। ज्यादा से ज्यादा फ्यूचर में 3 से 4 या 5% तक जा सकता है। इसका एक अनुमान लगा था। गूगल के पिक्सल के आने के बाद जो एक इंप्रूवमेंट आ सकता है वो आ सकता है कि दूसरी कंपनीज को सॉफ्टवेयर में, क्योंकि अभी भी काफी सारी जो कंपनीज है सैमसंग के अलावा वो स्ट्रगल करती है अपने सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के लिए। अगर पिक्सल के फोल्ड के बाद अगर एक्सपीरियंस वो सही डिलीवर कर दे स्पेशली सॉफ्टवेयर का, तो ये चीजें काफी बड़ी हो सकती है यहाँ पे। लेकिन सिर्फ इतनी ही बात नहीं होगी pixel fold के साथ। pixel fold अभी के समय में इंडिया में नहीं मिलेगा, ये सिर्फ यूएस मार्केट के अंदर रखा गया। गूगल भी इसका टेस्टिंग कर रही है, क्योंकि गूगल के लिए जो पिक्सल है ना वो इतनी कोई बड़ी चीज नहीं, इतना बड़ा हिट प्रोडक्ट है नहीं, क्योंकि already Pixel phone global level पे काफी कम सेल होता है और उसमें से भी अगर 1 या 2% ये लोग अगर फोल्डेबल बेचेंगे ना तो गूगल के लिए तो नुकसान है। इसलिए वो सिर्फ यूएस मार्केट के अंदर ले जा रहे हैं, क्योंकि यूएसए में उन्होंने मेंशन किया कि जो पिक्सल लाइनअप है वो फास्टेस्ट ग्रोइंग स्मार्टफोन ब्रांड है। लेकिन अगर एक्चुअल डेटा पॉइंट की बात करें तो वहां पे अभी भी एप्पल नंबर 1 है, 50% से ज्यादा मार्केट शेयर वहां पे एप्पल ने ले रखा है यूएसए के अंदर, और उसके बाद सैमसंग का नंबर आता है, फिर मोटोरोला, वन प्लस और आपकी पिक्सल का नंबर आता है। बेसिकली पिक्सल ने जो एलजी का मार्केट शेयर था ना यूएसए का, वो यहाँ पे रिप्लेस कर दिया। लेकिन देखना है कि जो फोल्डेबल की टेक्नोलॉजी है या फिर जो पिक्सल का जो फोल्डेबल के अंदर सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस होगा, ये एक देखने वाली चीज होगी कि ऐसे दूसरी कंपनी अपनाएंगी कि नहीं अपनाएंगी, ये एक बात है। इसके साथ ही गूगल ने यहाँ पे अपना टैबलेट भी अनाउंस किया, वो भी टेंसर के G2 के साथ है, और वो प्रोडक्ट भी इंडिया में नहीं आने वाला। हालांकि वो अपने काफी अच्छे डॉकिंग कनेक्टर के साथ आता है, देखने में काफी कूल लगता है, लेकिन पिक्सल के पास में भी जो टैबलेट्स होते हैं ना कुछ खास कमाल दिखा नहीं पाए, तो उससे भी उम्मीद कम लगती है कि ये प्रोडक्ट कोई बहुत बड़ा रिवोल्यूशन यहाँ पे लेकर आ पाएगा या फिर एक आईपैड का प्रॉपर किलर बन पाएगा। लेकिन इसके बाद बात करें तो गूगल ने काफी सारी इंटरेस्टिंग चीजें करी, जिसकी android 14 के बीटा को अनाउंस कर दिया। एग्जैक्टली बीटा तो पहले था तो बीटा 2 को अनाउंस कर दिया, लेकिन जो बीटा 1 था ये दूसरे डिवाइसेस के लिए ऑलरेडी अवेलेबल है। जिसकी बात करें नथिंग फोन ने तो ऑलरेडी अनाउंस कर दिया कि उस फोन के यूजर्स android 14 के बीटा को यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। इसके साथ ही Xiaomi है, OnePlus आपको देखने को मिल रही है, यहाँ तक कि टेक्नो जैसी कंपनी भी को android 14 का बीटा दे रही है। ये कुछ इंटरेस्टिंग चीजें होती है। खैर android 14 के अंदर बात करें तो यहाँ पे कुछ AI को इंटीग्रेट करने की उन्होंने काम किया। AI को ये लोग पिक्सल के अंदर इंटीग्रेट करना चाहते हैं, खास तौर पे इसके UI user interface को लेके, जिसके अंदर कहा गया कि ये जनरेटिव AI का यूज करके यहाँ पे आप वॉलपेपर्स को क्रिएट कर सकते हैं। इमोजी वॉलपेपर की बात की गई है और उस वॉलपेपर के हिसाब से पूरे डिवाइस की थीम आ जाएगी। ये एक फीचर है जो अपकमिंग पिक्सल फोन में देखने को मिलेगा। काफी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, लेकिन नई चीज नहीं है। बेसिकली एआई का यूज करके इमेज बना रहे हो, उस इमेज का यूज करके ये लोग डिवाइस की थीम सेट कर रहे हैं। ये दो चीजों को इन्होंने बस कंबाइन कर दिया है। हालांकि बात करें एआई की तो यहाँ पे काफी अच्छा फीचर था, वो था Google photo magic editor. Basically Google photos में क्या कि अगर आप कैसी भी फोटोग्राफ यहाँ पर ले ले, उस फोटोग्राफ को एआई का यूज करके फिक्स करना वो उसका काम है। मतलब स्काई चेंज कर देगा, यहाँ पे पूरे के पूरी फ्रेमिंग चेंज कर देगा, कुछ ऐसे एलिमेंट्स भी इमेज के अंदर ऐड कर देगा जो एक्चुअली में वहां एग्जिस्ट करते नहीं थे, कुछ एग्जिस्टिंग चीजों को गायब कर देगा। ये सब चीजों का काम किया गया। हालांकि magic eraser एक छोटा सा टूल था जिसके अंदर आप कोई भी चीज को यहाँ पे गायब कर सकते थे फोटोग्राफ में से, उसी चीज को एडवांस बना के लोग ले आए। काफी इंटरेस्टिंग फीचर लगा मेरे को, लगता है कि पिक्सल लेवल पे पहले आएगा फिर बाकी जगह आपको देखने को मिले। लेकिन हाँ, ये एक एआई का इन्होंने यूज किया। लेकिन एआई की बात करें तो एआई के तो बहुत ज्यादा नाम सुने इस बार, यानी कि पूरा का पूरा इवेंट गूगल का अगर आप देखेंगे तो एआई पे इतना ज्यादा फोकस था कि गूगल ये चाहता है कि माइक्रोसॉफ्ट एआई में आगे कैसे निकल गई। हम एआई की सबसे ज्यादा बातें करते हैं लेकिन माइक्रोसॉफ्ट के प्रोडक्ट्स ऑलरेडी मार्केट में है। तो सबसे पहले तो क्या किया कि जो गूगल का bard है, जो चैट जीपीटी का कॉम्पिटिटर होने वाला है, उसको यहाँ पे अवेलेबल कर दिया। आज के समय में bard.google.com को जाके आप इसे चेकआउट कर सकते हैं। काफी एडवांस हो गया पिछले कुछ महीनों के अंदर। और हाँ, चैट जीपीटी का एक अच्छा कॉम्पिटिटर है, लेकिन हाँ अगर चैट जीपीटी की बात करें तो वो अभी भी ज्यादा सुपीरियर है। इसके साथ ही गूगल सर्च के अंदर भी जनरेटिव एआई को ले आए ताकि उस एआई का यूज करके आपको अच्छे रिजल्ट्स दिए जा सके। और कन्वर्स नाम का भी फंक्शन ले आए कि गूगल में अगर किसको अगर कुछ टाइप करके चैटिंग वगैरह करके कुछ और इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन निकालनी है वो कर दे। बेसिकली जो काम यहाँ पे बिंग कर रही थी वो सारे के सारे काम यहाँ पर आपका google ai भी करके देगा। इसी के साथ ही यहाँ पे एआई इमेज जनरेटर भी लेकर आ गए, यानी कि जनरेटिव एआई का यूज करके आप इमेजेस भी यहाँ पे गूगल के अंदर क्रिएट कर सकते हैं। ये फीचर भी माइक्रोसॉफ्ट के बिंग में पहले से था, वो फीचर को भी ये लोग यहाँ पर रेप्लिकेट कर दिया। इसके साथ ही एआई को यहाँ पे जो पूरा गूगल का वर्क स्पेस होता है ना, वहां पर भी लेकर गए कि किसी भी जगह आप एआई को यहाँ पे यूज कर सकते हैं। ये देखा जाए तो माइक्रोसॉफ्ट से कॉपी किया कि माइक्रोसॉफ्ट ने ऑफिस के अंदर एआई को पायलट से पूरा एआई इंटीग्रेट किया ना। बेसिकली गूगल ये दिखाना चाहते हैं कि हम भी यहाँ पीछे नहीं है और हमने यहाँ पर भी काम किया है और हम भी माइक्रोसॉफ्ट के लेवल को टक्कर यहाँ पर दे सकते हैं। बेसिकली बात किया तो जहां पहले एप्पल वर्सेस गूगल होता था ना, इस बार माइक्रोसॉफ्ट वर्सेस गूगल थोड़ा ज्यादा था। एप्पल वर्सेस गूगल में बात करें तो बस ये पोक करा गूगल ने कि आरसीएस हम लोग यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं लेकिन एप्पल यहाँ पे प्रोवाइड नहीं करता। ओवरऑल बात किया तो एआई की बात हम आगे चल के भी करते रहेंगे कि फ्यूचर में किस तरीके से प्रोडक्ट्स यहाँ पे डेवलप होते हैं। लेकिन हाँ, अगर कोई bard को चेक करना चाहता है तो डेफिनेटली जाके चेक कर सकता है, वो अवेलेबल है। और वहीं बात करें पिक्सल की तो Pixel 7a आ चुका है। पिछले साल की प्राइसिंग को उन्होंने मैच करके एक अच्छा काम किया। अब देखना है कि फ्यूचर में Pixel 7a वैसा ड्रॉप ले पाता है पिक्सल 6a जैसा या नहीं ले पाता। बाकी आप लोगों को गूगल का Pixel 7a यहाँ पे कैसा लगा ये बात आप लोग मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हैं। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.